शिरी शिवाय नमस्तू ब्यां हर हर महादेर आज की गता सावन शिव महापुराण में गुरू जी ने एक विशेश बात बताई यदि आप अपने घर पर बेल पत्री का पौदा लेकर आते हैं और फिर उसको उसी समय शिव मंदिर में लगाने जाते हैं तो उसके पहले आप एक काम कीजिए जब भी बेल पत्री का पौदा घर लेकर आएं तो उसे एक साल तक अपने घर पर रखिए उसमें पानी डाल कर सीचन कीजिए जब वे एक साल का हो जाए तो उसको शिव मंदिर में लेकर जाईए भगवान चंकर पर एक लोटा जल अभी शेक जल समर्पित कीजिए उस जल को पात्र में जेल कर उसी जल को भगवान चंकर पर साथ बार घुमा कर वही जल बेल पत्री के उस पेड में समर्पित कर दीजिए इस तरह माता पार्वती और बगवान चंकर का विवा संपन हो जाता है फिर आप उस बेलपत्री के व्रक्ष को शिव मंदर के आसपास कहीं भी लगा सकते हैं जो भी व्यक्ति उसमें से बेलपत्र तोड़ का छड़ाएगा उसका पुन्य आपको भी प्राप्त होगा शिरी शिवाय नमस्तूब्या हर हर महादेश